जाति जनगणना पर रोक लगने की मांग को लेकर दायर की गई याचिका पर गुरुवार यानी 4 मई को Patna High Court ने फैसला सुनाया है। बिहार सरकार के फैसले को Supreme Court में चुनौती दी गई थी। Supreme Court के आदेश में कहा गया था कि तीन दिन में सुनवाई कर Patna High Court इस मामले में अंतरिम आदेश दे। बिहार सरकार की ओर से महाधिवक्ता पीके शाही Patna High Court में अपनी दलील रख रहे थे। अब नीतीश सरकार को बड़ा झटका लगा है। वहीं आपको बता दें, Patna High Court ने कहा कि अगली सुनवाई तीन जुलाई को होगी, तब तक कोई डाटा सामने नहीं आएगा। याचिकाकर्ता के वकील ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि हाई कोर्ट ने कहा कि इसमें तीन जुलाई को डिटेल में सुनवाई होगी। फिलहाल कोर्ट से यह निर्णय आने के बाद कहीं ना कहीं नीतीश सरकार को बड़ा झटका लगा है। हालांकि अब तीन जुलाई के बाद देखना होगा कि कोर्ट का निर्णय क्या होता है। दरअसल याचिका में कहा गया है कि जाति आधारित गणना में लोगों की जाति के साथ साथ उनके कामकाज और उनकी योग्यता का भी ब्यौरा लिया जा रहा है। ये उनके गोपनीयता के आधार का हनन है। याचिका में कहा गया है कि राज्य सरकार को जाति जनगणना कराने का संवैधानिक अधिकार नहीं है। साथ ही इस पर खर्च हो रहे 500 करोड़ रुपए भी टैक्स के पैसे की बर्बादी है। अब ये देखना होगा कि कोर्ट तीन जुलाई को क्या निर्णय लेगा। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए InKhabar के साथ।